कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं, अक्सर महिलाओं को पीरियड्स में कमर दर्द की शिकायत होती है, तो इसके कारण क्या होते हैं और लक्षण क्या होता है, कैसे इसे पहचानेंगे आप सभी कि दर्द हो रहा है, साथ ही साथ इसके लिए क्या घरेलू इलाज हो सकता है, कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, इस बारे में पूर्णतः इस वीडियो के माध्यम से हम सभी जानेंगे। जी हाँ, तो अंत तक हमारे साथ बने रहिए। पीरियड्स में कमर दर्द होना बहुत ही सामान्य बात है। इस स्थिति से हर महिला को गुजरना पड़ता है, क्योंकि महिलाओं को पीरियड्स आना एक नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन कुछ महिलाओं के लिए पीरियड्स वास्तव में बहुत ही अधिक दर्दनाक होता है। इसके पीछे कुछ एक कारण होते हैं और अगर इन्हें पहचान लिया जाए तो पीरियड्स के दर्द को कम किया जा सकता है। इसीलिए ये एपिसोड आपके लिए खास है। जी हाँ, सबसे पहले इसके कारणों को समझते हैं। जब कोई महिला पीरियड्स में होती हैं तब महिलाओं की ओवरी यानी कि गर्भाशय के इंटरनल भाग, जिसे एंडोमेट्रियम कहा जाता है, इसका कुछ भाग ओवरी, फैलोपियन ट्यूब या आंतों में पहुंच जाता है, तो इसके कारण तेज कमर दर्द होने लगता है। गर्भाशय में सिस्ट या यूट्रिन Fibroid ये गैर कैंसर जन्य वृद्धि है जो यूटेराइन वाल पर बनती है। इस कारण से भी पीरियड्स से पहले और बाद में कमर दर्द की शिकायत होती है। सर्वाइकल स्टेनोसिस, इस स्थिति में कई महिलाओं की सर्वाइकल ओपनिंग बहुत छोटी होती है, जो कि मासिक धर्म के प्रवाह को बाधित करता है, जिस वजह से गर्भाशय पर दबाव बढ़ता है और पीरियड्स में कमर दर्द की समस्या होने लगती है। अगर आपको पीरियड्स के दौरान पेट दर्द की जगह पर कमर और कमर के निचले हिस्से में दर्द होता है तो नमक कम खाएं, इस बात का ध्यान रखें। नमक अधिक खाना भी इन जगहों में उस दौरान दर्द का कारण बनता है। यह हर लड़की के लिए नहीं बल्कि उनके लिए है जिन्हें उस दौरान बहुत अधिक दर्द होता है, इस बात को ध्यान में रखें। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है उसी के साथ साथ पीरियड्स में भी दर्द बढ़ने लगता है। बीस की उम्र के बाद पीरियड्स का दर्द बहुत ही भयानक हो जाता है, जो कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स की वजह से होता है जो कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स की वजह से होता है। कब्ज की शिकायत भी बन सकती है पीरियड्स में कमर दर्द का कारण, ये भी ध्यान रखें। पीरियड्स के दौरान ज़्यादा ठंडी या गर्म चीज़ खा लेने से भी आपको प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए इसका ध्यान रखना चाहिए। हैवी ब्लीडिंग होना भी पीरियड्स में आपके कमर दर्द का कारण बन सकता है। पीरियड्स के दौरान हेल्दी डाइट न लेने के कारण भी महिलाओं को तेज कमर दर्द होता है। ओवरी में इन्फेक्शन की वजह से भी ऐसा होना पॉसिबल होता है। अब इसके लक्षण क्या हैं, कैसे पहचानेंगे? वैसे तो आपको हंसी आई होगी क्योंकि दर्द होगा तो वैसे भी कोई पहचान जाएगा, लेकिन इसके कुछ मुख्य लक्षण होते हैं जिससे इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जैसे कि पेट में ऐंठन या फिर दर्द का होना, थकान होना, दस्त, मितली और उल्टी होना, पैर में दर्द होना, सिर में दर्द होना, बेहोशी की स्थिति कई बार बन जाती है। पीरियड्स के दौरान एंडोमेट्रियोसिस पीठ के निचले हिस्से में दर्द का एक आम कारण होता है। एंडोमेट्रियोसिस के लक्षणों में कुछ एक चीज़ें शामिल हैं, जैसे कि पीरियड्स के दौरान अत्यधिक दर्द, इसके अलावा पीरियड्स के दौरान भारी रक्तस्राव, बांझपन, बेहोशी, मल त्याग करने में कठिनाई।
पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज जो कि पीठ के निचले हिस्से में दर्द का कारण बन सकता है, यानी कि ये भी होता है बुखार उस समय पर होगा, आपको अनियमित रक्तस्राव हो गया, अत्यंत अप्रिय गंध का निर्वहन या निर्वहन की एक बढ़ी हुई मात्रा होती है और उसका गंध बहुत ही बुरा आता है। इसके अलावा थकान, उल्टी, बेहोशी हो सकता है। जी हाँ, तो इस दर्द से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए अब इस बारे में जानते हैं। सबसे पहले तो अदरक का सेवन जरूर करें। अगर हो सके तो सुबह सुबह खाली पेट थोड़ा अदरक का जूस गर्म पानी में डाल करके अदरक को उबालिए और उसका सेवन कीजिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। पीरियड्स के दौरान कमर दर्द को कम करने में अदरक का सेवन करना बहुत लाभकारी होता है। यह थकान को कम करता है और पीरियड्स को रेगुलर करता है, साथ ही साथ पेट दर्द को भी ठीक करने में मददगार होता है। दिन में दो से तीन बार अदरक से बनी हुई चाय पिएं। चाय मतलब चाय पत्ती न डालें तो भी बेहतर है, पानी में उबाल करके इसका सेवन करें। इसके दर्द को और सूजन को भी कम करने के लिए ये जाना जाता है। बॉडी के हर पार्ट के दर्द और सूजन को कम करता है अदरक। इसके अलावा तुलसी का सेवन करें। जी हाँ, पीरियड्स के दौरान कमर दर्द को कम करने के लिए दवाएं लेने की बजाय तुलसी का सेवन करें। तुलसी में मौजूद कैफिक एसिड में एनाल्जेसिक यानी कि दर्द को खत्म करने वाले गुण होते हैं। इस वजह से तुलसी का सेवन बेहतर होता है। इसका काढ़ा पिएं। इसे बनाने के लिए एक कप पानी में तुलसी की पत्तियां डाल करके उबाल लें और ठंडा होने पर इसका सेवन करें। सिप सिप करके सेवन करें, गटक के नहीं, यानी कि एक लगातार न पिएं। आप कप में रख करके ठंडा होने के बाद भी वैसे ही पिएं जैसे चाय का सेवन करते हैं, धीरे धीरे चुस्की लेकर के, तो आपको फायदा होगा। इसके अलावा दालचीनी का सेवन करें। जी हाँ, इसमें एंटी क्लॉटिंग, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो कि पीरियड्स के दर्द को कम करने में उपयोगी होते हैं। दालचीनी में फाइबर, आयरन, कैल्शियम और मैग्नीशियम भी होते हैं, इसीलिए इसका सेवन आपके लिए उपयोगी होता है। इसके अलावा गर्म पानी का सिकाई कर सकते हैं। जी हाँ, गर्म पानी से सेक करने से मसल्स को रिलैक्स मिलता है और मसल्स का तनाव कम होता है, जिससे पीरियड्स के कारण पेट में होने वाला दर्द कम हो जाता है। इसके लिए गर्म पानी की थैली यानी कि हॉट वाटर बैग से पेट के निचले हिस्से और कमर पर सिकाई कर सकते हैं, इससे आपको लाभ होता है। हाँ, अगर आपको पीरियड्स के दौरान कमर दर्द में बहुत ज़्यादा समस्या होने लगी है तो आपको तुरंत जांच करवा लेनी चाहिए, डॉक्टर के पास चले जाना चाहिए, उसमें बहुत ज़्यादा देर नहीं करना चाहिए। अगर आपको अत्यधिक तकलीफ हो तो ये उपाय जो हैं घरेलू उपाय हैं, इनको आप डॉक्टर्स के दवा के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। फ़ायदा ये होता है कि दवा के साथ भी अगर इनको इस्तेमाल करते हैं तो आपको और ज़्यादा लाभ होता है, दवा जल्दी असर करती है। वैसे तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो शायद आपका कंट्रोल हो जाएगा। जो लोग पहले से अवेयर हो जाएंगे तो उनको इसका बेनिफिट जरूर मिलता है। पहले से ही ध्यान रखें, ऐसा नहीं है कि अब दर्द होने लगा तब एकाएक आपने स्टार्ट किया इसको, फिर आपको उतना क्विकली असर नहीं देगा ये। लेकिन हाँ, अगर आपने थोड़ा पहले से ही आपको पता होता है कि अब आने वाला है तो कम से कम दस दिन पहले से, पाँच दिन पहले से ही इन चीज़ों को तो आप हैबिट में शामिल कर सकते हैं, डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको इसका फ़ायदा मिलता रहेगा। तो इन बातों का खास ख्याल रखें, आप स्वस्थ रहेंगे। फिलहाल ये आज की वीडियो रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic उपचार चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत से माताओं बहनों को लाभान्वित कर सकता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। वीडियो में अंत तक आप सभी बने हुए हैं, इस बात की बेहद खुशी है हमें। दिल से धन्यवाद आप सभी का जुड़े रहने के लिए। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, आनंदित रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।